आज हम मौजूद हैं बिल्कुल दिल्ली के नजदीक, गुरुग्राम के नजदीक सोहना रोड पर हम मौजूद हैं घामरोज गांव में। ऐसे शख्स से मिलवाएंगे आज हम। नाम गणेश जी नाम है, साक्षात है भगवान का दूसरा रूप है ये गणेश जी है। आप कभी भी जापान को, अमेरिका को नहीं छोड़ेंगे, जन्नत को छोड़ के यहाँ कौन आएगा। लेकिन ये अकेले यहाँ पहुंचे बच्चे आज भी जापान में इनके, और दिव्या फाउंडेशन बना डाली।
देखिए, आज के ज़माने में जो हमारा खान पान हो चुका है बहुत ही दूषित हो चुका है, वातावरण दूषित हो चुका है। हर जगह जो फर्टिलाइज़र केमिकल हम खेतों में यूज कर रहे हैं, जिससे कि अनगिनत बीमारियां लोगों को लग रही हैं। लेकिन हमारे खेत पे सारी चीज़ें ऑर्गेनिक है, ए टू मिल्क है, ए टू घी है, और अपने ही गौशाला का दूध, घी, मक्खन, छाछ हम जो है वैदिक रसोई से लोगों को प्रोवाइड कराते हैं। ऑर्गेनिक जो है सब्जियां हैं, ऑर्गेनिक दालें, मसाले, चावल, आटा, उसी से हम जो है मिट्टी के चूल्हे पे वैदिक रीति से हम भोजन का निर्माण करते हैं। बच्चों के साथ यदि आते हैं तो एडवेंचर पार्क का जो हमने छोटा सा निर्माण किया है, यहाँ एंजॉय ले सकते हैं। झूले हैं, बैडमिंटन है, टेबल टेनिस है, बच्चों को खेलने के लिए एयर गन से जो है अपना एंजॉय कर सकते हैं। लोग यदि कैंपिंग में रहना चाहें तो कैंपिंग की सुविधा भी हमने यहाँ प्रोवाइड कराई है। और हम माउंटेन ट्रैकिंग, यहाँ से अरावली की पहाड़ी जो दो किलोमीटर की दूरी पे है, हम ट्रैकिंग की सुविधा भी लोगों को दे रहे हैं।
साथ साथ खाने की बातचीत करें, अगर आपको मलाई खानी है, पुराने वाले दादी और माता और पिताजी वो हारे पे रख के मलाई निकालते थे, इतनी मोटी। टिंडी का घी चाहिए आपको खाने के लिए, वो भी मिलेगा। तवे की रोटी, हारे की रोटी चाहिए वो भी मिलेंगी, और बाजरे की रोटी चाहिए वो भी मिलेगी। और साहब सबसे बड़ी बात है, पीछे इन्होंने ऑर्गेनिक गेहूं बो रखे, ऑर्गेनिक के गेहूं हैं, पीछे ऑर्गेनिक सब्जियां बो रखी हैं, शुद्ध लाल दूध पीना हारे का वो मिलेगा। आप कहेंगे हमें चूरमा चाहिए गुड़ में, शुद्ध ऑर्गेनिक गुड़ में आपको चूरमा मिलेगा। आप कहें हमें तो बाजरे की रोटी का चूरमा चाहिए, आपको वो भी मिलेगा। और शुद्ध लस्सी मिलेगी, जीरा डाल के मिलेगी, मीठा डाल के मिलेगी, नमक डाल के मिलेगी, लेकिन मिलेगा सब ऑर्गेनिक।
इसके साथ सर लगभग 35 प्रकार से ज़्यादा बीमारियों का जो सटीकता से हम बिल्कुल आयुर्वेदिक पद्धति से यहाँ इलाज करते हैं। अष्ट वर्ग युक्त च्यवनप्राश है, इसको आप कह सकते हैं कि दुनिया का सर्वश्रेष्ठ च्यवनप्राश। इसमें खांड और शहद डला हुआ है, जिसे शुगर के मरीज भी यदि खाएंगे तो शुगर, शुगर लेवल उनका बिल्कुल भी नहीं बढ़ेगा। इस तेल को खाकर खाने में लोग जोड़ों के दर्द से निजात पा सकते हैं, बहुत सारी बीमारियों से निजात पा सकते हैं। कहते हैं कि रसोई के अंदर ही जो बीमारी है और स्वास्थ्य दोनों रसोई के अंदर है। हमारा हवन यज्ञ का प्रोग्राम जो है डेली रहता है जी। जहाँ हवन यज्ञ होता है वहाँ जो तमाम तरह की रिद्धियाँ सिद्धियाँ जो है निवास करती हैं।
वैदिक परंपरा तो सीखेंगे, लेकिन साथ साथ आप ये भी देख लीजिए, आप ये देखिए आप क्या क्या चीजें दी है, यानी कि हमारे सनातन धर्म और हमारे हिंदू परंपरा, हमारे संस्कारों को लौटाने के लिए।
साथ ही जो यदि कुछ हारी बीमारी है बहुत सारी, जिसमें कि कैंसर भी है, उसका ट्रीटमेंट भी हम प्राकृतिक तरीके से, नेचुरोपैथ तरीके से यहाँ करते हैं। किडनी है, लीवर है, कैंसर है, घुटनों का दर्द है, और ये मैं गारंटेड कहता हूँ, मनी बैक गारंटी है।
क्या बात है,
यदि लीवर की प्रॉब्लम है किसी को तो लीवर और किडनी, राइट सर, और money back guarantee within a month, within a month उनको 70-80% का जो है रिलीफ मिल जाएगा।
क्या बात है। हम्म। नमस्कार, स्वागत आपका Haryana News 24 पे। मैं हूं munnalamba, मेरे सहयोगी विनय सिंधु के साथ। आज हम मौजूद हैं दिल्ली और गुड़गांव, बिल्कुल दिल्ली के नजदीक, गुरुग्राम के नजदीक सोहना रोड पर हम मौजूद हैं घामरोज गांव में, और बिल्कुल हाईवे से मात्र ही 500 मीटर दूरी पे जंगल में मंगल कर दिया है। यहाँ पे जंगल में मंगल आप सुन रहे होंगे। एक व्यक्ति विदेश से आता है और विदेश से आके ये व्यक्ति कुछ बड़ी सोच के साथ कहते हैं ना, ये मेरी कर्म भूमि है, ये मेरी जन्मभूमि है, मेरी कर्म भूमि को, मेरी जन्मभूमि को कर्म भूमि बनाने आया हूँ और यहाँ रहा हूँ, पला बड़ा हूँ। विदेश की लग्जरी लाइफ छोड़ के, अरबों रुपए का कारोबार छोड़ के, कनाडा, अमेरिका, और इनके बच्चे आज भी अमेरिका में रहते हैं। और ये तस्वीरें घुमा के दिखाइए पहले आपको, उनके बच्चे आज भी जापान में रहते हैं। जापान को छोड़ के कनाडा में इनके होटल थे, उनका काम छोड़ के हमारे साथ ऐसे शख्स से मिलवाएंगे आज हम। नाम गणेश जी नाम है, साक्षात है भगवान का दूसरा रूप है ये गणेश जी हैं। आप कभी भी जापान को, अमेरिका को नहीं छोड़ेंगे, जन्नत को छोड़ के यहाँ कौन आएगा। लेकिन ये अकेले यहाँ पहुंचे, बच्चे आज भी जापान में इनके। और दिव्या फाउंडेशन बना डाली, और दिव्या फाउंडेशन का उद्देश्य ये तस्वीरें जो देख रहे हैं, यहाँ पे हर फीलिंग मिलेगी आपको। फीलिंग का मतलब समझ गए होंगे, रात को तारों के छांव में सोना हो, दिल्ली के नज़दीक है, गुड़गांव दिल्ली की बड़ी बिजी लाइफ है, उन लोगों के लिए ये चीज़ है। रात को वो टेंट लगा के सोते हैं, यहाँ सोइए आराम से। चारों तरफ लालटेन लगी हुई है अलग से, जैसे पुराने ज़माने में लालटेन जलती थी वो जलेंगी। खाने की बातचीत करें साहब, यहाँ पे वो भी दिखाएंगे। आपके घर पे ये खाना आप कभी नहीं बना सकते। और ये दिव्य वैदिक फाउंडेशन के सौजन्य से vedikrasoi, ये खुद भी वैदिक विचारों के हैं।
और बाकायदा ये चल भी रहा है। हमारे पूर्वज, हमारे पुराने जमाने ऋषि मुनि हर घर में ये वैदिक उपचार, ये वैदिक उपचारण होता था। और ये देखो यशशाला है, यशशाला चल रही है और इनका उद्देश्य ऐसा है, सेवा पर क्लब, आगे की भविष्य की योजना इनकी ऐसा अनाथ बच्चों के लिए वैदिक गुरु कुल का निर्माण, अनाथ व वृद्ध बच्चों के लिए वैदिक ग्राम से वैदिक घर की व्यवस्था सुविधाओं के साथ, हाईटेक सुविधाओं के साथ, गरीबों के लिए भोजन व भजन का प्रबंध व्यवस्था सूची है। काफी बड़ी बड़ी बातें हैं, लेकिन आप शॉर्टकट में आपको बताते रहेंगे। सबसे पहले उस शख्स से मिलवा देते हैं हम आपको। गणेश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है, दिल से मैं आपको सैल्यूट करता हूँ, प्रणाम करता हूँ सर। के कैसे?
जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद जी, तहे दिल से मैं आपका बहुत धन्यवाद देता हूँ कि आप इतनी दूर से वैदिक धाम में पधारे हैं। जी, मेरा नाम गणेश भगत है और डीवीएफ ऑर्गेनिक की तरफ से मैं आपका यहाँ बहुत बहुत स्वागत करता हूँ।
गणेश भगत जी, नाम यानी कि दो भगवान एक साथ यहाँ हमारे साथ विराजमान है। गणेश जी साथ साथ भगवान जी और भगत जी, यानी कि डबल मीनिंग हो गई ये। सर, जंगल में मंगल कर दिया दिव्या फाउंडेशन। कितनी एकड़ में ये गुड़गांव के नजदीक कहाँ पे बनाई?
जी सर, गुड़गांव से ये पाँच सात किलोमीटर की ही दूरी पे है, घामरोज गांव है और टोल टैक्स पार करते ही, गुड़गांव से यदि हम आते हैं टोल टैक्स पार करते ही लगभग पाँच सौ पाँच सौ मीटर की दूरी से लेफ्ट हमें लेना है। गुड़गांवा बस घामरोज बस स्टैंड से घामरोज पुलिस स्टेशन के बीच से जो है लेफ्ट की तरफ सड़क गई है, वहाँ से सिर्फ 500 मीटर की दूरी पे तीन एकड़ का ये फार्म है, वैदिक धाम।
वैदिक धाम की थोड़ी सी हम हर चीज दिखाते रहेंगे, कुछ ये चीजें भी बना रहे हैं, लेकिन पहले आपकी जीभ लपलपाई वो कहते हैं ना, आपके घर में खाना कभी नहीं बनता, जो आप सोचते हैं वो खा नहीं सकते। मुझे ये बताइए, दिल्ली के लोग देख रहे हैं, गुड़गांव के लोग देख रहे हैं, बड़ी बेस्ट लाइफ है, चाउमीन बर्गर तक सीमित हो चुका है उनका सारा सिस्टम, बस इससे आगे कुछ नहीं है। बीमारियां बढ़ रही हैं, cancer, किडनी, हार्ट, लीवर, सब कुछ सिस्टम गड़बड़ा गया है शहर के लोगों का, क्योंकि खाना वाना वैसे ही खराब है। क्यों, क्या सोचा आपने? वैदिक रसोई का मतलब बहुत बड़ा होता है नाम।
जी बिल्कुल बिल्कुल। आप
क्या क्या दे रहे हो वैदिक रसोई में, और कितने बजे से कितने बजे तक आपके पास लोग आ सकते हैं, रुकने की क्या व्यवस्था है वैदिक रसोई में? गुड़गांव दिल्ली के लोग आएंगे शनिवार और एतवार, यानी कि सैटरडे और संडे को तो यहाँ काफ़ी भीड़ होती होगी आपके पास, लेकिन आपके पास गौ माताएं हैं, पीछे गौशाला भी है और यहाँ पीछे गुरुकुल भी बन बन रहा है। इनका उद्देश्य कुछ काफ़ी बड़ा है, उसको लेके चल रहे हैं। सर बता दीजिए।
जी बिल्कुल, आपने ठीक कहा। और देखिए आज के ज़माने में जो हमारा खान पान हो चुका है, बहुत ही दूषित हो चुका है, वातावरण दूषित हो चुका है, हर जगह जो फर्टिलाइज़र, केमिकल हम खेतों में यूज कर रहे हैं, जिससे कि अनगिनत बीमारियाँ लोगों को लग रही हैं। लेकिन हमारे खेत पे सारी चीज़ें ऑर्गेनिक है, ए टू मिल्क है, ए टू घी है और अपने ही गौशाला का दूध, घी, मक्खन, छाछ हम जो है वैदिक रसोई से लोगों को प्रोवाइड कराते हैं। ऑर्गेनिक जो है सब्जियां हैं, ऑर्गेनिक दालें, मसाले, चावल, आटा, उसी से हम जो है मिट्टी के चूल्हे पे वैदिक रीति से हम भोजन का निर्माण करते हैं और लोगों को जो वैदिक पद्धति से नीचे बैठकर जो खाना चाहें नीचे बैठकर खाएं, कुर्सी टेबल पे बैठकर खाना चाहें फार्म के अंदर यहाँ खा सकते हैं। बच्चों के साथ यदि आते हैं तो एडवेंचर पार्क का जो हमने छोटा सा निर्माण किया है, यहाँ एंजॉय ले सकते हैं। झूले हैं, बैडमिंटन है, टेबल टेनिस है, बच्चों को खेलने के लिए एयर गन से जो है अपना एंजॉय कर सकते हैं। लोग यदि कैंपिंग में रहना चाहें तो कैंपिंग की सुविधा भी हमने यहाँ प्रोवाइड कराई है। और हम माउंटेन ट्रैकिंग, यहाँ से अरावली की पहाड़ी जो दो किलोमीटर की दूरी पे है, हम ट्रैकिंग की सुविधा भी लोगों को दे रहे हैं। और साथ में ही जो है फार्म के बीचों बीच आप देखेंगे कि ट्रैक जो बना हुआ है सराउंडिंग, तो इसमें हम जो हॉर्स राइडिंग और कैमल राइडिंग की सुविधा भी लोगों को हम दे रहे हैं ना। तो ये फ्राइडे, सैटरडे, संडे, शुक्रवार, शनिवार, इतवार, तीन दिन जो है टोटली जो है सुबह
क्या बात है सर। तीन दिन क्यों जी, एक हफ्ता क्यों जी?
बिल्कुल एक हफ्ता भी हो जाएगा। फिलहाल अभी हमने तीन दिन का रखा है और जब आप इसको लाइव करेंगे तो हम इसे एवरीडे कर देंगे।
अच्छा, ये जो जगह है कितने एकड़ में है आप?
ये तीन एकड़ में है सर।
तीन एकड़ में बना हुआ सारा सिस्टम। सैल्यूट करता हूँ गणेश भगत जी को मैं। अमेरिका बच्चे, कनाडा में इनके होटल, लेकिन फिर छोड़ छाड़ के सारा बिजनेस बस वैदिक की तरफ आ गए हैं। और वैदिक का कहीं ना कहीं प्रचार भी हो रहा है। साथ साथ खाने की बातचीत करें, अगर आपको मलाई खानी है, पुराने वाले वो दादी और माता और पिताजी वो हारे पे रख के मलाई निकालते थे, इतनी मोटी, वो भी मिलेगी। गाय की, गाय की, गाय की, सिर्फ गाय की। टिंडी का घी चाहिए आपको खाने के लिए, वो भी मिलेगा। तवे की रोटी, हारे की रोटी चाहिए, वो भी मिलेंगी। और बाजरे की रोटी चाहिए, वो भी मिलेगी। और साहब सबसे बड़ी बात है, पीछे इन्होंने ऑर्गेनिक गेहूं बो रखे हैं, ऑर्गेनिक के गेहूं हैं, पीछे ऑर्गेनिक सब्जियां बो रखी हैं, शुद्ध, बिगर कितनी खाद बीज के, बीज सॉलिड, बिगर कितनी यानी कि यूरिया पूरिया फर्टिलाइजर कुछ नहीं है उनमें। और साहब पुराने जमाने की अगर दूध पीना है आपको, शुद्ध निकल गाय का निकलते ही वो मिलेगा। कहें हमें लाल दूध पीना हारे का, वो मिलेगा। आप कहेंगे हमें चूरमा चाहिए गुड़ में, शुद्ध ऑर्गेनिक गुड़ में आपको चूरमा मिलेगा। आप कहें हमें तो बाजरे की रोटी का चूरमा चाहिए, आपको वो भी मिलेगा।
और शुद्ध लस्सी मिलेगी, जीरा डाल के मिलेगी, मीठा डाल के मिलेगी, नमक डाल के मिलेगी, लेकिन मिलेगा सब ऑर्गेनिक। अब आप देर मत कीजिए, आलतू फालतू उधर उधर घूम घाम के आलतू फालतू खा के अपने घर चले जाते हो बीमारी को लेके। यहाँ पे अगर आप एक दिन दो दिन रहते बड़ा सुकून आएगा, आनंद आएगा। सबसे बड़ी बात सर मुझे ये लगी आपकी,
मीठे के तौर पे सर हम खांड डालते हैं, वो भी ऑर्गेनिक केमिकल फ्री खांड। और नमक नमक के तौर पे हम आज कल जो मार्केट में जो नमक है, जिसको हम आयोडीन नमक कहते हैं, लेकिन हम जो है सेंधा नमक का यूज करते हैं अपने हर खाने में।
आप ऑर्गेनिक मिर्च मसाले सब।
बिल्कुल बिल्कुल सारे ऑर्गेनिक जी।
चलो, एक तो यहाँ डिस्टर्बेंस नहीं है। सबसे बड़ी बात एक मेरे को अच्छी लगी, चारों तरफ खेत ही खेत है, शीशम खड़ी है, लहलाते फूल, इतना आनंद इतना सुकून है यहाँ पे। और सूरज की रोशनी अब भी शाम के लगभग छः बजने वाले हैं, लेकिन सूरज की रोशनी जू की तू है। यहाँ पे कहीं ऐसा नहीं लग रहा जैसे यहाँ कोई बहुत ज़्यादा वो प्रदूषण है। सबसे बड़ी बात यह है सर, अब मुझे थोड़ा सा हाँ
और इसके साथ सर लगभग 35 प्रकार से ज़्यादा बीमारियों का जो सटीकता से हम बिल्कुल आयुर्वेदिक पद्धति से यहाँ इलाज करते हैं। अभी मैं आपको बोर्ड भी दिखाता हूँ।
कुछ चीज़ें बनाते हैं, ये ये लोग क्या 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 बताइए, उठा के दिखा दीजिए आप, इधर आइए जी।
हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी, ये देखिए सर, ये च्यवनप्राश है, अष्टवर्ग युक्त च्यवनप्राश है। इसको आप कह सकते हैं कि दुनिया का सर्वश्रेष्ठ च्यवनप्राश। इसमें खांड और शहद डला हुआ है, जिसे शुगर के मरीज भी यदि खाएंगे तो शुगर शुगर लेवल उनका बिल्कुल भी नहीं बढ़ेगा। हाँ ठीक है, एक दो घंटे के लिए जो है शुगर लेवल थोड़ा बढ़ सकता है, लेकिन उसके बाद जो है शुगर लेवल लेवल उनका नॉर्मल हो जाएगा ना, जैसा पहले था। तो शुगर के पेशेंट, बीपी के पेशेंट भी इसको ले सकते हैं। इसमें तकरीबन जो है साठ प्रकार से ज़्यादा औषधियाँ डली हुई है, अष्टवर्ग युक्त च्यवनप्राश है जी।
जी।
इसके अलावा हमारा ए टू बिलोना घी है सर, और ये
जैसे आप यहाँ लोगों को जो खाने के लिए रसोई, वैदिक रसोई में आएंगे, बिलोना का देंगे, घी भी, लस्सी भी, दूध भी, आप सब जो कुछ बिलोना का मिलेगा, तो वो बिलोना का घी और गाय का थोड़ा सा कैमरे में उठा के दिखाइए जी सर
बिलोने का बिलोने का घी है सर, बिल्कुल बिल्कुल गाय का, बिल्कुल शुद्ध देसी गाय का। हाँ जी बिल्कुल जी, ये देखिए, ये देखिए,
जी।
हाँ जी। और साथ में सर, जैसे कि आजकल घरों में जो तेल यूज करते हैं ना, रिफाइंड तेल, रिफाइंड तेल जो है बहुत सारी बीमारियों का जड़ है।
ओके,
और ये हमारा सर कोल्ड प्रेस्ड ऑयल है, राइट सर। ये येलो मस्टर्ड ऑयल है और हमारे पास ब्लैक मस्टर्ड ऑयल है। इस तेल को खाकर खाने में लोग जोड़ों के दर्द से निजात पा सकते हैं, बहुत सारी बीमारियों से निजात पा सकते हैं। सरसों का तेल ना, शुद्ध
सरसों का तेल शुद्ध, पूरी ऑर्गेनिक।
ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक सरसों का शुद्ध तेल है। और ये कच्ची घानी का है। और ये सर मश, ये आंवले का मुरब्बा है, ऑर्गेनिक आंवला, खांड और शहद से बना हुआ, जिसे शुगर के मरीज भी खा सकते हैं।
ओके,
बहुत सारे पौष्टिक तत्वों से भरपूर। और ये अचार, ये नींबू का अचार है। वो कहते हैं कि अचार जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, लेकिन ये हमारा अचार जो है स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है, क्योंकि एक तो ऑर्गेनिक नींबू है, दूसरा इसमें गुड़, काली मिर्च, हल्दी और ब्लैक ब्लैक सॉल्ट, काला नमक, बहुत सारी औषधीय तत्व इसके अंदर डले हैं, जिसे खाकर जो है स्वाद में निराला और सेहत के में लाभदायक।
और पीछे और भी है सर।
हाँ जी, पीछे है ये आपका सत्तू है, जिसे हम प्रोटीन और फाइबर का जो है मेन सोर्स कह सकते हैं। और ये ऑर्गेनिक स्टोन ग्राउंड सत्तू है ना, जो कि हाथ की चक्की से ही बना हुआ है, हंड्रेड परसेंट प्योर चने का ऑर्गेनिक।
ओके सर।
और ये सर आपका जो है आ, सेब का मुरब्बा है, एप्पल मुरब्बा, ऑर्गेनिक एप्पल से खांड और शहद में बना हुआ एप्पल मुरब्बा है। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि यहाँ
यानी कि यहाँ पे आके घर से रिलेटेड चीजें वो भी लेके जा सकते हैं लोग, यानी कि सेहत तो बनाइए साथ साथ हमारी रसोई को भी बदल
बिल्कुल बिल्कुल वो भी लेके जा सकते हैं जी। अपने रसोई को बदल दीजिए, क्योंकि सर कहते हैं कि रसोई के अंदर ही जो बीमारी है और स्वास्थ्य दोनों रसोई के अंदर है। यदि हम रसोई के अंदर जो है सारी चीज़ें ऑर्गेनिक, हर्बल और
ये चीज़ें तो आपने दे दी। कोई खांड ऑर्गेनिक लेके जाना चाहेगा आपसे, कोई गुड़ रोग ऑर्गेनिक लेके जाना चाहेगा आपसे, कोई चावल और ऑर्गेनिक लेने के लेके जाना चाहेगा, चलो गेहूँ तो आपके पास है, ये भी चीज़ें मिलेंगी।
बिल्कुल मिलेगा जी, बिल्कुल मिलेगा जी, बिल्कुल बिल्कुल ये सारी चीज़ें मिलेगी। देखिए लोग कहते हैं सारी चीज़ें हम जो है प्रोड्यूस कर रहे हैं, किसान कहते हैं कि हम सारी चीज़ें बना रहे हैं, ऐसा नहीं है। हमारा एक ग्रुप है, ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिक फार्मर्स, तो हम जो है एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। जो चीज़ उनके पास नहीं है हम उन्हें प्रोवाइड कराते हैं, जो हमारे पास नहीं है हम उनसे लेते हैं, जो कि टोटली हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक कर रहे हैं। लगभग जो है सौ से ज़्यादा जो है फार्मर्स हमारे से जुड़े हुए हैं।
और नमक भी मिलेगा सेंधा यहाँ ले घर पे, घर के लिए।
नमक सेंधा नमक भी मिलेगा। बिल्कुल बिल्कुल, हम खुद भी यूज करते हैं और यदि कोई सज्जन
सर बर्तनों की बात आती है, आप तो यहाँ कच्चे बिलोना मिट्टी वाला उसमें मिल जाएगा, बर्तन मिल जाएंगे यहाँ पे मिट्टी के या लोहे के, चलो यहाँ तो सब कुछ मिल जाएगा, लेकिन घर पे नहीं मिलते ना, तो लोग कहेंगे हमें बर्तन भी दे दीजिए मिट्टी के, वो भी शुद्ध।
मिट्टी के बर्तन भी हम प्रोवाइड करा सकते हैं इन फ्यूचर, अभी तो फ़िलहाल हमने रखा नहीं है, लेकिन यदि हमारे पास डिमांड यदि लोग करते हैं हमें मिट्टी के बर्तन चाहिए, कांसे का बर्तन चाहिए, वो भी हम प्रोवाइड कराएंगे। फ़िलहाल हम लोगों को लोगों को लोगों को भोजन जो है कांसे के बर्तनों में दे रहे हैं ना।
ओके सर, thank you. आज सर हमारे साथ चलते रहिए, थोड़ा पीछे होते रहिए। ये हम दिव्या फाउंडेशन में गणेश भगत जी मेरे साथ मौजूद हैं। अब यहाँ रात को रुकेंगे, रात को रुकेंगे, इस तरीके के कैंप नहीं है जो ये बहुत मिलेगा आपको। जैसे आप बाहर जाते हैं और कम से कम पचास हज़ार एक लाख रुपए खर्च करके आते हैं, लेकिन यहाँ ऐसे कैंप आप बीस तीस चालीस लोग सोना चाहें, बाहर तारों की छाँव में एक फीलिंग लेना चाहें तो वो मिलेगी सर, ऐसा ही?
बिल्कुल सर, बिल्कुल मिलेगी।
ओके,
और माउंटेन ट्रैकिंग के लिए जो यदि जाना चाहते हैं हम कैंप के साथ वहाँ भेजते हैं। यदि एक दो घंटे चार घंटे स्टे करना चाहे माउंटेन पे हम लगाते हैं और वहाँ लोग इस, इसके अंदर जो है स्टे कर सकते हैं।
ये जो चल रहा है ये
और ये डेली हमारा हवन यज्ञ का प्रोग्राम जो है डेली रहता है जी। जहाँ हवन यज्ञ होता है वहाँ जो तमाम तरह की रिद्धियाँ सिद्धियाँ जो है निवास करती हैं। और इस हवन यज्ञ से जो धुआं जो है उत्सर्जित हो रहा है, इस धुएं से जो है वृक्ष, हर प्रकार के जीव जंतु और मनुष्यों तक को भी फायदा मिलता है।
तो यहाँ पे लोग खाना खाने आएँगे, इंजॉय लेने आएँगे, वो अपने बच्चों को कुछ सिखा के भी जाएँगे, लेके जाएँगे साथ।
बिल्कुल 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 लेकर
वैदिक परंपरा होती क्या है, माँ बाप के चेर चरण छूना, सुबह हल हाय हेलो और डैडी पैडी को बाय बाय करना, पिताश्री, ये संस्कार लेके जाएँगे,
जी संस्कार लेकर जाएँगे सर। और यहाँ उनको योग, प्राणायाम और अपनी सनातन संस्कृति को हम किस तरह से जीवित रख सकते हैं उसकी जो शिक्षा यहाँ से जो है उनको प्राप्त होगी। और बैक साइड में, गौशाला के बैक साइड में वो जगह आपको दिख रही है, वहाँ अभी जो है अप्रैल या मई से जो है गुरुकुल का निर्माण होने जा रहा है। हाँ जी,
अब ये देख लीजिए यहाँ पे आप नीचे बैठ के खाना खाना चाहिए, नीचे खा सकते हैं। ये ऐसे ऐसे बहुत ऐसी ऐसी आपको चीज़ें मिलेंगी, यहाँ पे बैठ के खाना खा सकते हैं। और बात करें हम सर, हाँ अब पीछे खाट भी लगी हुई, चारपाई पे बैठ के, नीचे बैठ के, रसोई में बैठ के खा सकते हैं।
खाट भी लगी हुई है,
ये बच्चों के खेलने के लिए लगा।
इसमें जाली लगेगी, अभी लग नहीं पाई, एक दो दिन में इसमें जाली का जो है निर्माण होगा। बच्चे उधर ऊपर से पुल के थ्रू आएंगे और वहाँ से जंप करेंगे और इस पर जो ऊपर नीचे जो है जंप करने का जो है एंजॉय लेंगे।
क्या बात है सर, मैं सलूट करता हूँ जंगल में मंगल। और ये देख लिए बच्चों के लिए वैदिक परंपरा तो सीखेंगे, लेकिन साथ साथ आप ये भी देख लीजिए, आप ये देखिए आप क्या क्या चीज़ें दी हैं, यानी कि हमारे सनातन धर्म और हमारे हिंदू परंपरा, हमारे संस्कारों को लौटाने के लिए, कुछ बच्चों को अट्रैक्ट करने के लिए, यहाँ तक लाने के लिए ऐसी चीज़ें भी हैं, लेकिन साथ साथ वो चीज़ें भी सीख जाएंगे। और बच्चे आपसे ज़रूर पूछेंगे, ये बिलोना है क्या, ये टिंडी है क्या, ये हारा किसको कहते हैं, ये मिट्टी का तवा क्या है, ये चूल्हा क्या है, ये गुड़ का चूरमा क्या है, गुड़ में बाजरे का, ये सब पूछेंगे आपसे यहाँ आएंगे तो। ये हम भी थोड़ा सा कर लेते हैं, जैसे इतना बड़ा निशाना तो नहीं है हमारा, लेकिन फिर भी या पहले ही ये इतना तगड़ा निशाना है, देख लीजिए हमारा। तो ये ये गन थी गणेश भगत जी सर, मैं आपके चरण स्पर्श करता हूँ। मैं मैं सर आने से पहले मैं सोच रहा था कि वैसे ही है, वैसे ही आना है कि वैसे ही दिखाना है, तो दिखा के आ जाएंगे, लेकिन यहाँ आके कुछ ऐसा लगा वास्तव में ही जन्नत में आ गया सर।
परमात्मा
मैं वास्तव में मैं आपकी, मेरे पास शब्द नहीं है तारीफ के लिए। गुड़गांव दिल्ली महानगर राजधानी के पास में, और इस तरीके के आप मेन चीज़ तो इससे अच्छी चीज़ें अपने वो मनोरंजन के मिल जाएंगे, लेकिन खाने की चीज़ें नहीं मिलेंगी, वो वैदिक परंपरा संस्कार नहीं मिलेंगे सर।
जो वातावरण यहाँ मिलेगा लोगों को वो शायद दिल्ली जैसे शहरों में, दिल्ली एनसीआर में नहीं मिल सकता। और मैं लोगों से यही कहना चाहूँगा आपके चैनल के माध्यम से कि आप यहाँ आइए और अपने बच्चों को, अपनी आने वाली भावी पीढ़ी को सनातन संस्कृति संस्कार से जो है परिचित कराते हुए मनोरंजन के जो अनेक प्रकल्प यहाँ चल रहे हैं उसका भी लाभ उन्हें दीजिए।
और साथ ही जो यदि कुछ हारी बीमारी है बहुत सारी जिसमें कि कैंसर भी है, उसका ट्रीटमेंट भी हम प्राकृतिक तरीके से नेचुरोपैथ तरीके से यहाँ करते हैं। किडनी है, लीवर है, कैंसर है, घुटनों का दर्द है, और ये मैं गारंटेड कहता हूँ, मनी बैक गारंटी है।
क्या बात है सर,
यदि लीवर की प्रॉब्लम है किसी को तो लीवर और किडनी, राइट सर, और money back guarantee within a month, within a month उनको 70-80% का जो है रिलीफ मिल जाएगा।
क्या बात है सर। हम्म सर ये क्या है?
ये टेबल टेनिस है,
अच्छा, यहाँ पे टेबल टेनिस भी खेल सकते हैं आके।
टेबल टेनिस भी खेल सकते हैं सर। और ये जो है बैडमिंटन है,
थोड़ा बैडमिंटन भी दिखाइए सर। हाँ, यहाँ पे बैडमिंटन खेलिए।
और बैडमिंटन और वॉलीबॉल टू इन वन यहाँ पे हम खेल सकते हैं।
अच्छा, क्या बात है सर। वो कोने में क्या रखा है वो बोर्ड आपने?
कोने में ये बोर्ड है सर, वैदिक धाम, वैदिक धाम का एक छोटा सा बोर्ड हमने लगाया है।
अच्छा,
हाँ जी, यदि किसी को आने में दिक्कत आती है तो फ्रंट पे वो देख सकते हैं, कहीं वो राइट साइड पे ना मुड़ जाए, इस वजह से हमने लगाया है।
ओके ओके ओके। तो ये हमारे साथ तस्वीर देख लीजिए, ये छोटा सा झूला भी है, आराम से आप झूले पे बैठ सकते हैं और बैल के बच्चे वगैरह या आप किताब पढ़ सकते हैं, बुक पढ़ सकते हैं, पूरे दिन रोशनी में रह सकते हैं।
ये झूला है जी।
सबसे बड़ी बात है मिट्टी में खेलना बहुत ज़रूरी है। अगर मिट्टी में नहीं खेलेंगे तो आपके बच्चों को कम से कम ज़्यादा नहीं तेरह प्रकार की बीमारी घर कर सकती है। अगर मिट्टी शरीर को नहीं लगी, मिट्टी नहीं छुई शरीर को, तो शरीर में तेरह प्रकार की कमी हो सकती है और आपका बच्चा कभी स्वस्थ रह ही नहीं सकता जब तक मिट्टी शरीर में नहीं लगेगी। तो यहाँ पे कम से कम सर, मैं गणेश भगत जी बस सोचता आ रहा था वास्तव में आपकी तो वास्तव में कुछ अलग ही यहाँ मेरे को देखने को मिला, बड़ा बड़ा अच्छा लगा। एक छत के नीचे तीन चार एकड़ में पूरा सिस्टम आपने समेट के रख रखा है, तो यहाँ पे लोग आते हैं, क्या कह के जाते हैं फिर वो?
जी, बहुत खुश होते हैं सर। और कल ही जो है ग्रेटर नोएडा से कुछ लोग आए हुए थे, उन्होंने कहा कि मैं यहाँ पे बिल्कुल ठहरना चाहता हूँ, और उन्होंने जो एडवांस बुकिंग कराई है कि आप जो है कॉटेज का निर्माण करें। हम बिल्कुल कॉटेज में पंद्रह दिन की बुकिंग अभी से हम कर रहे हैं। तो अभी बैक साइड में जो है स्विमिंग पूल और कॉटेज और रोप ग्लाइडिंग वगैरह जो है अप्रैल से जो है वहाँ निर्माण होने वाला है।
ओके
और फिलहाल यहाँ पे जो जो ट्रैक देख रहे हैं, इस ट्रैक पे जो हॉर्स राइडिंग और कैमल राइडिंग वगैरह का प्रोग्राम रह, रहता है।
जी
और सर देखिए, गाय गोबर गुरुकुल, यही मेरे जीवन का उद्देश्य है और ये सारी चीज़ें एक दूसरे से पूरक है सर। यदि हम गौशाला करते हैं तो हमें जो है ऑर्गेनिक पे आना ही होगा, यदि हम ऑर्गेनिक करते हैं तो गौशाला पे आना ही होगा, ताकि गौ माता के गोबर गौमूत्र से ही जो है हम जो है ऑर्गेनिक कर सकते हैं। और आयुर्वेद, गौशाला और साथ में गुरुकुल, जब इतने सारे ढेर सारे प्रकल्प, चार तरह के प्रकल्प को यदि हम साथ में जोड़कर चलते हैं तभी जो है वो संस्था जो है सफलता के शिखर को छू सकती है। यदि हमने जो है गाय, गोबर, गुरुकुल, आयुर्वेद, इनको हमने एक को भी मिस किया तो हम जो है सफल नहीं हो सकते हैं।
जी सर,
तो सारी चीज़ों को साथ लेकर यदि हम चलते हैं तभी हम दुनिया को भी बदल सकते हैं।
जी।
पहले अपने आप को बदलना ज़रूरी है, फिर अपने समाज को, तभी हम दुनिया को बदलने में समर्थ हो सकते हैं।
जी गणेश भगत जी, थोड़ा पीछे दिखाइए, जो पीछे देख रहे हैं आप, इसके पीछे वैदिक रसोई है जहाँ खाना पकता है, वहाँ ठहरने के लिए जगह है, वहाँ पे चक्की वगैरह और वगैरह चीज़ें जो होते हैं, पीछे सब्जियाँ हैं और पीछे स्विमिंग पूल और गुरुकुल बनाने की एक अभी तैयारी चल रही है, गौशाला है इसके पीछे। और यहाँ बच्चों के लिए सुबह से शाम तक खेलने खुलने के लिए, बड़ों के लिए, और यहाँ पे अच्छे अच्छे किताबें, धार्मिक वैदिक ग्रंथ है वो भी मिलते हैं, वो भी आप पढ़ सकते हैं। और रहने की व्यवस्था बहुत जल्दी यहाँ पे करी की जा रही है। शायद ही हफ्ते के अंदर यहाँ कॉटेज छोटे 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 वैदिक कॉटेज मिलेंगे आपको छोटे छोटे। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद जी, आपसे बातचीत की, मुझे बहुत बड़ा बहुत ही आनंद आया आपकी सारी ये जगह देख के। Thank you, बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका यहाँ आने के लिए। Thank you so much.
तो हमारे साथ ये गणेश भगत जी बने हुए थे, अमेरिका बच्चे रहते हैं, कनाडा में इनके होटल थे, सारा कारोबार छोड़ छाड़ के खुद अपनी गुरुकुल की पोशाक में रहते हैं। इनका उद्देश्य इतना है कि भारत देश से बीमारी को भगाना, कई छोटी छोटी चीज़ें बना रहे हैं और जो चीज़ें ये पैसा कमा रहे हैं उनसे उसमें अनाथ आश्रम बना रहे हैं, अभी यहाँ पे बनाएंगे, गरीब बच्चों के लिए यहाँ पे व्यवस्था कर रहे हैं, साथ साथ गरीब बच्चों को यहाँ गुरुकुल में लेके आएंगे, उनको शिक्षा देंगे, कहीं ना कहीं उनको बड़े अच्छे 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 डॉक्टर वगैरह बनाएंगे। इनका उद्देश्य सिर्फ इतना है, 3-4 एकड़ में आपके लिए जगह बनाई है, तो आप देर मत करिए, आप आ जाइए शनिवार, एतवार, सोमवार, जो भी नीचे हम नंबर दे रहे हैं, आप यहाँ अपनी बुकिंग करवा सकते हैं, आ सकते हैं। सभी इन बातों के साथ मैं munnalamba, मेरे सहयोगी विनय सिंधु के साथ Haryana News24। नमस्कार, जय हिंद।